वेलकम प्यारे विद्यार्थियों, आज हम बात कर रहे हैं मध्यावधि मूल्यांकन के बारे में, यानी midline assessment और क्लास एट्थ का। ये मूल्यांकन विद्यार्थी स्व विवेक से करेंगे। विद्यार्थी को सभी प्रश्न हल करने हैं, शिक्षक विद्यार्थी को केवल प्रश्न समझने में सहायता करेंगे और और नेक्स्ट है जो टीचर के लिए है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को अवश्य दबाएँ ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। फर्स्ट पहला प्रश्न अपने पास, निम्नलिखित संख्याओं को शब्दों में लिखिए, यानी जो संख्याएं लिखी गई इनको अपने को शब्दों में लिखना है। जैसे लिखा गया है सात हज़ार आठ सौ पाँच, तो सात हज़ार आठ सौ पाँच को अपने यहाँ पे शब्दों में लिख दिया सात हज़ार आठ सौ पाँच। फिर लिखा गया है सोलह हज़ार सात, तो सोलह हज़ार सात। नेक्स्ट है सत्तावन हज़ार तीन सौ बीस, तो यहाँ पे अपन ने लिख दिया सत्तावन हज़ार तीन सौ बीस। नेक्स्ट है सात लाख बयासी, तो सात लाख बयासी। यानी सिर्फ क्या करना है, अंकों में दी गई है, शब्दों में अपने को कन्वर्ट करना है, यानी इनको लिखना है। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित संख्याओं को आरोही व अवरोही क्रम में लिखिए। यानी यहाँ पे क्या है, कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं, आरोही क्रम कौन सा होता है और अवरोही क्रम कौन सा होता है। जैसे आरोही में कितने अक्षर हैं, तीन अक्षर हैं, और अवरोही में चार है। तो आरोही में तीन है तो सबसे पहले छोटी संख्या को लिखा जाता है। यानी जब आरोही क्रम से आपका क्रम पूछा जाए तो आरोही में तीन शब्द होते हैं तो सबसे पहले छोटी संख्या, उसके बाद में बढ़ते हुए क्रम में लिखना होता है। जैसे सबसे छोटी नौ सौ आठ, सात हज़ार छः सौ पाँच और लास्ट में सबसे बड़ी। और अवरोही क्रम में चार अक्षर हैं तो लिखना है सबसे पहले बड़ी संख्या, यानी जो सबसे बड़ी होती है उसको पहले लिखा जाता है और जो सबसे छोटी होती है उसको लास्ट में लिखा जाता है। तो ये इसका क्रम रहता है, तो यानी ताकि आप भूलो नहीं आरोही और अवरोही क्रम को। प्रश्न नंबर तीन है, निम्नलिखित कथनों की जांच कीजिए। पहला है, सबसे छोटा ऋणात्मक पूर्णांक माइनस एक होता है, यानी सबसे छोटा, तो ये कथन क्या है, असत्य है, तो असत्य पे टिक करना है। दूसरा है, पूर्णांक माइनस उनचालीस का परवर्ती पूर्णांक माइनस अड़तीस है, तो ये सत्य है, यानी माइनस उनचालीस का परवर्ती यानी जो है वो क्या है, माइनस अड़तीस है, तो ये क्या है, राइट है, यानी सत्य है। तीसरा है, तापमान माइनस पच्चीस डिग्री शून्य से पच्चीस डिग्री सेल्सियस ज़्यादा है, तो ये असत्य है, यानी जो क्या दे रखा है इसमें माइनस पच्चीस डिग्री सेल्सियस शून्य से पच्चीस डिग्री सेल्सियस ज़्यादा है, तो ये क्या है, असत्य है, ऐसा नहीं है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है, तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो नहीं होती है, तो ये भी क्या है, असत्य है। तीसरा चौथा प्रश्न अपने पास, उसके बाद चौथा प्रश्न अपने पास, संख्या साठ सॉरी बीस और साठ के सर्वगुणनखंड लिखिए और सबसे बड़ा सर्वगुणनखंड ज्ञात कीजिए। क्या सबसे बड़ा सर्वगुणनखंड ही इन संख्याओं बीस और साठ का यानी महत्व समापवर्तक यानी एच सी एफ है। तो बीस के गुणनखंड कितने होंगे, दो गुणा दो गुणा पाँच यानी दो दुए चार, चार पाँच बीस। इसी तरीके से साठ के दो दुए चार, चार तीन बारह, बारह पाँच साठ, ये क्या इनके गुणनखंड हो गए। अब लिखा है बीस और साठ के सर्व गुणनखंड, गुणनखंड क्या होंगे, तो बीस और साठ के सर्व गुणनखंड का मतलब जो समान आते हैं, जैसे समान क्या है इसमें दो दो आ रहा है, इसमें भी दो दो आ रहा है, इसमें फिर पाँच पाँच आ रहा है, तो दो गुणा दो गुणा पाँच यानी बीस। तो सबसे बड़ा सर्वगुणनखंड क्या है, तो सबसे बड़ा सर्वगुणनखंड है वो है पाँच है। फिर नीचे एक लाइन और लिखी गई है, क्या सबसे बड़ा सर्वगुणनखंड इन संख्याओं बीस और साठ का महत्व समापवर्तक है यानी एच सी एफ है, तो ये क्या है, नहीं है।
अगला है प्रश्न पाँच, प्रथम चार अभाज्य संख्याएं लिखिए और उनका लघुत्तम समापवर्त्य यानी एलसीएम ज्ञात कीजिए। यानी प्रथम चार अभाज्य लिखनी है तो चार अभाज्य एक दो तीन पाँच, ये क्या है इनकी अभाज्य संख्या, और लघुत्तम समापवर्तक यानी कितना आएगा एक दो तीन पाँच, यही इनका लघुत्तम समापवर्त्य आएगा। प्रश्न संख्या छः है, हल कीजिए। अठहत्तर माइनस छः गुणा नौ, तो माइनस छः गुणा नौ यानी पहले जो ब्रैकेट के अंदर उन संख्या को हल करेंगे तो कितना आ गया नौ छिके चौपन, अठहत्तर में चौपन घटा दें क्या बच जाएगा चौबीस। फिर है पाँच गुणा सात प्लस पाँच गुणा पाँच, तो पाँच गुणा सात यानी पैंतीस और पाँच गुणा पच्चीस यानी एक सौ पच्चीस, तो कितने हो गए एक सौ साठ। नेक्स्ट है तीन प्लस एक बटे दो गुणा सात बटे सौ, तो इसका आंसर आ जाएगा दो पॉइंट तीन तीन एक। नेक्स्ट है ग्यारह बटे छः भाग माइनस तीन बटे पाँच, तो इनमें यानी जब ग्यारह बटे ग्यारह में छः का भाग देंगे तो आ जाएगा एक माइनस आठ तीन, फिर भाग माइनस तीन बटे पाँच में भाग देंगे तो आ जाएगा जीरो पॉइंट छः, तो इसका आंसर आ जाएगा माइनस एक पॉइंट एक। इसको इस तरीके से भी हल कर सकते हैं, जैसे ये भाग गुणा में दी गई है तो इसको संख्या को ऊपर लिख सकते हैं। फिर है प्रश्न संख्या सात, निम्नलिखित भिन्न संख्याओं की परस्पर तुलना करके, यानी तुलना करके ग्रेटर देन लेस देन बराबर से उपयुक्त चिन्ह लगाइए। जैसे एक सही तीन बटे सात और इधर है तीन सही एक बटे सात, तो बड़ी संख्या कौन सी है तीन सही एक बटे सात, यानी यहाँ तो एक दे रखा और यहाँ तीन है तो तीन वाली बड़ी है। फिर है इक्कीस बटे बारह और इधर भी इक्कीस बटे बारह, तो दोनों संख्याएं क्या है बराबर है, तो यहाँ पे बराबर का निशान आ जाएगा। नेक्स्ट है आठ बटे पाँच और आठ बटे नौ, तो दोनों में क्या है अंश तो समान है लेकिन हर क्या है, हर जो छोटा होता है वो संख्या बड़ी होती है, तो ये आठ बटे पाँच क्या है बड़ा है। फिर है बारह बटे सात और ग्यारह बटे सॉरी बारह बटे सत्रह और ग्यारह बटे सत्रह, तो बारह बटे सत्रह क्या है बड़ी है, तो इधर क्या लग जाएगा ग्रेटर देन का निशान लग जाएगा। फिर है प्रश्न संख्या आठ, प्रश्न संख्या आठ में लिखा गया नीचे दिए गए दशमलव बिनों को गुणा कीजिए, यानी दशमलव बिनों की जो संख्या दी गई है उनका गुणा करना है, यानी जो संख्या अपने पास है इनके साथ गुणा करना है। जैसे 0.25 का गुणा करना है 0.12 से, तो अपना आंसर आ जाएगा 0.03। नेक्स्ट है 0.283 का गुणा करना है 0.09 से, तो आ जाएगा 0.0254, यानी यहाँ पे क्या लगा हुआ है पॉइंट लगा हुआ है। फिर है 15.17 का गुणा करना है 1000 से, तो हो जाएगा 15170। फिर है सतासी पॉइंट छः का गुणा करना है पाँच पॉइंट तीन से, तो हो जाएगा चार सौ चौंसठ पॉइंट दो आठ, यानी यहाँ पे क्या लग जाएगा पॉइंट। प्रश्न संख्या नौ है, निम्नलिखित दशमलव बिनों को भाग दीजिए, यानी जो दशमलव संख्या लिखी है इनका भाग देना है। चौबीस पॉइंट बीस में, यानी भाग किसका देना है जीरो पॉइंट जीरो पाँच का देना है, तो आ जाएगा अपना उत्तर चार सौ चौरासी। नेक्स्ट है यानी पाँच सौ तिहत्तर में जीरो पॉइंट जीरो तीन का भाग देना है तो आ जाएगा उन्नीस हज़ार सौ। नेक्स्ट है छः पॉइंट आठ दो तीन में भाग नौ का देना है तो आ जाएगा जीरो पॉइंट सात पाँच आठ एक। फिर पाँच सौ बारह में भाग देना है जीरो पॉइंट जीरो आठ का तो आ जाएगा छः सौ चालीस।
अगला दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित संख्याओं के अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कीजिए। यानी अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करना है पाँच सौ छिहत्तर का। तो पाँच सौ छिहत्तर में सबसे पहले दो का भाग जाएगा, यानी दो का गुणनखंड गुणनखंड देना है तो आ जाएगा दो सौ अट्ठासी, दो सौ अट्ठासी के बाद में एक सौ चौवालीस, फिर एक सौ चौवालीस के बाद में बहत्तर, बहत्तर के बाद में छत्तीस, छत्तीस के बाद में अठारह, अठारह के बाद में तीन, तीन के बाद तीन, फिर एक। यानी यहाँ पे जो ये संख्या है, यानी सबसे पहले जाएगा दो, दो, दो का, लास्ट में जाएगा तीन, तीन का। फिर है तीन हज़ार बहत्तर में तीन हज़ार बहत्तर का गुणनखंड करना है तो सबसे पहले दो का देंगे तो पंद्रह सौ छत्तीस आगे, पंद्रह सौ छत्तीस के बाद में सात सौ अड़सठ आगे, फिर तीन सौ चौरासी, फिर एक सौ बानवे, फिर छियानवे, फिर अड़तालीस, फिर चौबीस, फिर बारह, फिर बारह के बाद में भी जाएगा, बारह के बाद में यानी बारह बच गए, उसके बाद में बारह के बाद में छः, छः के बाद में तीन, तीन के बाद में एक। तो इस तरीके से इनको सोल्व करना है। यानी जैसे यहाँ पे इसको दोबारा लिखा गया तो बारह के बाद में कितना आ जाएगा छः, तो यहाँ ऊपर वाला लिखना है बस, जो ये लिखा है दो, यानी क्या कितना बच जाएगा छः आ जाएगा, तो छः के बाद में तीन बच गया तो तीन के बाद में एक। प्रश्न संख्या ग्यारह है, त्रिभुज की भुजाओं की माप एवं कोणों के आधार पर त्रिभुजों के प्रकार लिखिए। त्रिभुजों की भुजाओं के माप के आधार पर त्रिभुज के प्रकार कौन कौन से होते हैं? तो भुजाओं के आधार पर एक होता है विषम बाहु, विषम बाहु कहता है विषम बाहु जिसकी तीनों भुजाएँ अलग अलग होती है। फिर होता है समद्विबाहु जिसकी दो भुजाएँ समान होती है। तीसरा होता है समबाहु जिसकी तीनों भुजाएँ समान होती है। ये इनके भुजाओं के आधार के ऊपर क्या है, यानी त्रिभुजों के प्रकार हैं। फिर है त्रिभुज के कोणों के माप के आधार पर त्रिभुजों के प्रकार, यानी कोण के आधार पर भी तीन होते हैं और आधार यानी भुजा के आधार पर भी कितने होते हैं, तीन होते हैं। तो त्रिभुज के कोणों की माप के आधार पर तीन, यानी पहला होता है समकोण जिसमें एक कोण नब्बे डिग्री का होता है, अधिक कोण जिसमें एक कोण यानी नब्बे से अधिक होता है, न्यून कोण जिसमें सारे कोण ही क्या होते हैं नब्बे से कम के होते हैं, वो होता है न्यून कोण। फिर अब प्रश्न संख्या बारह, नीचे दी गई आकृतियों का परिमाप ज्ञात कीजिए। यानी परिमाप ज्ञात करना है। परिमाप ज्ञात करने के लिए जो सारी जो भुजाएँ दे रखी है उन सभी का क्या करना है, योग करना होता है। जैसे ये भुजा तीन की दे रखी है, ये भी तीन, तीन तीन छः, तीन नौ, नौ और तीन बारह, यानी कितनी होगी आमने सामने की भुजाएँ बारह होगी। उसके बाद में पाँच की ये पाँच दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, तो बारह और चालीस कितने हो गए बावन, तो अपना आंसर आ जाएगा बावन वर्ग सेमी। अगला है, इसका भी परिमाप ज्ञात करना है तो सारी जो भुजाएँ हैं इन सभी का क्या करना है, अपने को जोड़ देना है सभी को। जैसे 6.5 की 6.5 की 13, फिर ये 13 की आमने सामने की होगी 26, फिर 13 की ये होगी उनचालीस, तो कितना हो जाएगा टोटल उनचालीस वर्ग सेमी। प्रश्न संख्या तेरह है, दौड़ के एक वर्ताकार मैदान का व्यास, यानी एक व्यास मैदान है उसका व्यास कितना है, अट्ठावन मीटर है, सॉरी छप्पन मीटर है, यानी व्यास होता है जो ये पूरा होता है, ये इसको क्या बोलते हैं व्यास, तो इसकी कितनी लंबाई कितनी है? छप्पन मीटर की है। यदि इस मैदान के चारों ओर कोई धावक तीन चक्कर की दौड़ लगाता है, कितने चक्कर? तीन चक्कर की दौड़ लगाता है, ज्ञात कीजिए वह कुल कितने मीटर की दौड़ पूरी करता है। यानी जब परिधि आती है तो परिधि का सूत्र होता है टू पाई आर, तो दो गुणा बाईस बटे सात, त्रिज्या अपने को पास कितनी है? यानी छप्पन तो व्यास है, तो इसकी आधी क्या हो जाएगी? त्रिज्या, यानी अट्ठाईस त्रिज्या होगी। जब सात से इसको काटेंगे चार, चार का बाईस से गुणा किया अट्ठासी, अट्ठासी का दो से किया एक सौ छिहत्तर, यानी एक चक्कर का परिमाप कितना आ गया? एक सौ छिहत्तर। तो अपने को बताना है इस धावक ने तीन चक्कर दौड़ लगाए हैं, तो एक सौ छिहत्तर को तीन से गुणा कर देंगे, कितना आ जाएगा? पाँच सौ अट्ठाईस मीटर। अगला प्रश्न है, यदि एक बस पाँच घंटे में दो सौ सतहत्तर पॉइंट पाँच किलोमीटर की दूरी तय करती है तो ज्ञात कीजिए वह एक घंटे में कितनी दूरी तय करेगी। तो दो सौ सतहत्तर में किसका? पाँच का भाग दे देंगे, यानी पाँच घंटे का भाग दे देंगे तो आ जाएगा पचपन पॉइंट पाँच किलोमीटर। तो एक घंटे में कितनी दूरी तय कर रही है? एक घंटे में वो दूरी तय करेगी पचपन पॉइंट पाँच किलोमीटर की। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित गणितीय कथनों के बीज या व्यंजक लिखिए। यदि सीमा की आयु, यानी सीमा की आयु अपनी बहन की आयु से पाँच वर्ष अधिक है, यानी सीमा की आयु अपनी बहन से पाँच वर्ष अधिक है, यदि उसकी बहन की आयु एक्स वर्ष है तो सीमा की आयु क्या होगी? यानी सीमा की आयु है अपनी बहन से पाँच वर्ष अधिक है तो उसकी बहन की आयु एक्स है तो उसकी पाँच वर्ष अधिक है तो कितना हो जाएगा? यानी एक्स प्लस पाँच, एक्स प्लस पाँच वर्ष, तो ये उसकी सीमा की आयु आ जाएगी। नेक्स्ट है, चाय का मूल्य चीनी के मूल्य से छः गुने से पंद्रह रुपये अधिक है, यानी जो चाय का मूल्य चीनी से छः गुना और पंद्रह रुपये अधिक है। यदि चीनी का मूल्य एक्स रुपये है, यानी दे रखा है चीनी का मूल्य एक्स रुपये है तो कितना हो जाएगा? छः एक्स, यानी छः गुना है तो छः एक्स गुना छः एक्स प्लस पंद्रह रुपये। क्या करना है, जैसे उसका मूल्य एक्स रुपये था, यानी किसका, यानी चीनी का, और चाय का मूल्य छः गुना है तो छः एक्स हो जाएगा प्लस पंद्रह रुपये और अधिक है, तो इस तरीके से इसको हल करेंगे। नेक्स्ट है, एक समबाहु त्रिभुज ए बी सी बनाइए जिसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई 5.5 सेंटीमीटर हो और इसके प्रत्येक कोण को चांदी की सहायता से मापकर ज्ञात कीजिए। यानी अपने को सबसे पहले एक भुजा लेनी है कितनी, 5.5 सेंटीमीटर की, 5.5 सेंटीमीटर की लेनी है। फिर यहाँ पे चांदा रखकर, यानी इसमें दे रखा समबाहु जिसकी सारी भुजाएँ समान और सभी कोण समान हो, तो यहाँ पे चांदे की सहायता से यानी 60-60 डिग्री के क्या बन जाएंगे, कोण बन जाएंगे। यानी अपने को चांदे की सहायता से नापना है इसको, यहाँ भी 60 डिग्री का बनाना है, यहाँ भी 60 और ये भी 60, और इनकी लंबाई वो 5.5 आनी चाहिए। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 17, नीचे दिए गए पैटर्न को पहचान कर खाली बॉक्स में उपयुक्त संख्या लिखिए। पैटर्न पहचानना है, पहले लिखा गया 512, 512 के बाद में लिखा गया 510, यानी क्या कर दिया इसमें दो घटा दिए, 512 में से दो घटाए 510, 510 में से चार घटा दिए तो कितना आ गया 506। अब 506 में से यहाँ पे छः घटा दिए 500, 500 में से आठ घटा दिया, आठ के बाद दस घटा दिया, बारह घटा दिया, चौदह, सोलह, अठारह, इस तरीके से इनको घटा कर लिखना है। यानी एक जैसी संख्या नहीं घट रही है, पहले दो घट रहा है, दो के बाद चार घट रहा है, फिर छः, फिर आठ, दस, बारह, चौदह, अठारह, इस तरीके से घट रहा है। फिर दूसरा है एक हज़ार चौबीस से पाँच सौ बारह, यानी आधा हो गया, पाँच सौ बारह का आधा दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन का आधा एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस का आधा चौंसठ, चौंसठ का आधा बत्तीस, बत्तीस का आधा सोलह, सोलह का आधा आठ, आठ का आधा चार, चार का आधा दो, यानी इसमें क्या करना है, आधा करना है।
फिर है प्रश्न संख्या अठारह, यदि एक दरी का मूल्य चौदह सौ पचास रुपये है, यानी एक दरी का मूल्य चौदह सौ पचास रुपये है, तो विद्यालय में बावन दरियां खरीदने के लिए कितने रुपये चाहिए? तो एक दरी यानी चौदह सौ पचास गुणा बावन चाहिए, तो गुणा का बावन से गुणा कर देंगे तो हो जाएगा पिचहत्तर हज़ार चार सौ रुपये। अगला प्रश्न है, हल कीजिए। लिखा गया अपने पास सात की पावर चार भाग सात की पावर दो। जब भाग में यानी दोनों संख्याएं भाग में और ऊपर पावर दी गई हो तो आपस में पावर क्या हो जाती है, घट जाती है। जैसे सात की पावर चार, सात की पावर दो, तो चार में से दो घटा देंगे तो सात की पावर कितनी बच जाएगी, दो, तो सात की पावर दो। फिर है दो की पावर तीन गुणा दो की पावर चार गुणा दो की पावर दो। जब संख्या यानी आधार समान हो और ऊपर पावर दी गई हो तो आपस में वो पावर क्या हो जाती है, जुड़ जाती है। जैसे तीन चार सात, सात और दो नौ, तो दो की पावर कितनी हो गई, नौ। फिर है पाँच की पावर दो ब्रैकेट के बाद में तीन लिखा गया है, तो यानी गुणा में है तो पाँच दो और तीन का गुणा करेंगे तो पाँच की पावर छः। नेक्स्ट है माइनस तीन की पावर तीन गुणा माइनस तीन की पावर दो, तो माइनस तीन की पावर तीन है और गुणा माइनस तीन की पावर दो है, तो तीन और दो दोनों आपस में क्या हो जाएगी, गुणा में है तो जुड़ जाएगी, तो जुड़ जाएगी तो क्या कर दिया इनका, यानी माइनस तीन की पावर पाँच। उसके बाद नेक्स्ट है, अब यहाँ पे आप सोचोगे कि यहाँ पे माइनस कैसे है, यानी गुणा कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या है, माइनस की पावर तीन की तीन है, कितनी है, माइनस तीन माइनस तीन फिर माइनस तीन, इस तरीके से है, तो तीन बार है और इधर क्या है, दो बार है, तो इसका तो क्या आएगा, प्लस में ही आएगा, और इसका जब यानी माइनस का माइनस से गुणा करेंगे तो प्लस, प्लस का माइनस से करेंगे तो माइनस, इसलिए यहाँ पे क्या आया, माइनस आया है। नेक्स्ट है निम्नलिखित भिन्नों को प्रतिशत में बदलिए। एक बट्टे चार का, एक बट्टे चार का प्रतिशत में कैसे बदलते हैं, जैसे अपने पास एक बट्टे चार है तो प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से क्या करते हैं, गुणा करते हैं, तो चार का भाग सौ में देंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस, तो ये कितना हो गया, पच्चीस प्रतिशत। नेक्स्ट है दो बटे पच्चीस, दो बटे पच्चीस को यानी इसमें यहाँ पे यानी सौ से गुणा करो तो पच्चीस का सौ में देंगे तो भाग चार, चार दुए आठ, तो कितना परसेंट आ गया, आठ परसेंट। फिर सात बटे बीस यानी पैंतीस परसेंट और सत्रह बटे पचास यानी चौंतीस परसेंट। तो इस तरीके से आपका ये midline assessment complete होता है। और बाकी आगे की वर्कशीट यानी आंकलन पत्र जो आपके कार्यपत्रक हैं वो प्राप्त करने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को अवश्य दबाना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया गया है playlist का, playlist का, उसमें जाके आप वहाँ से वर्कशीट आसानी से देख सकते हैं। हिंदी की, इंग्लिश की, मैथ की सारी वर्कशीट वहाँ पे अवेलेबल है। Thank you.